जो इम्पोर्टेंट आती है डिजीज़ that is pertussis, जिसको हम वूपिंग कफ भी कहते हैं। इस तरह से कफ हो रही होती है लोगों को by close contact mainly through coughing जो है ये ट्रांसमिट होता है, रेस्पिरेटरी डिजीज़ इन्फेक्शन है और इस तरह से जो है कांस्टेंट कफ होती है और इस तरह से ये स्प्रेड करता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली इस तरह से ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होता है, ड्रॉपलेट्स के थ्रू ये स्प्रेड करता है, इर्द गिर्द जो पार्टिकल्स होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं उनको सॉइल करता है और इस तरह से, ठीक है, इस तरह से वूपिंग कफ, हंड्रेड डे कफ भी कहते हैं, बच्चों में भी इस तरह होती है, ठीक है, छोटे बच्चों में भी होती है। तो ये जो ऑर्गेनिज्म होता है ना, इसमें कौन सा इन्वॉल्व होता है, बॉर्डेटेला Pertussis, ठीक है। और ये देखें एक्यूट बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जिसमें ये ट्रेकिया को इन्वॉल्व करता है, ब्रोंकाई को और ब्रोंकियोल्स को इन्वॉल्व करता है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, लोअर नीचे tract, lower respiratory tract infection जा रहा है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये है कि ओवर ज़्यादातर जो है ओवर क्राउडिंग जहाँ होती है वहाँ पे ये ट्रांसमिट होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, इस वजह से फूड बॉर्न भी होता है अगर खाना जो है वो सही तरह ना हो, पुअर हाइजीन हो, पुअर न्यूट्रिशन हो, ठीक है, पुअर हाइजीन, पुअर न्यूट्रिशन। अगर हम बात करें तो कौन से टाइम पे ज़्यादा होता है, तो विंटर और स्प्रिंग में ज़्यादा कॉमन होता है। अगर बात करें कि एज वाइज किस एज वाइज किस में ज़्यादा होता है, तो इन्फेंट्स में और स्कूल गोइंग जो चिल्ड्रन होते हैं उसमें ज़्यादा होता है, फीमेल्स में ज़्यादा होता है। तो ये दोनों जो लड़कियां ही हैं ना, छोटी बच्चियाँ हैं, ये भी लड़की है, तो फीमेल्स में ज़्यादा होता है। Maternal antibodies are not not effective, ठीक है। प्राइमरी डिटर्मिनेंट्स इसके क्या होते हैं, ये बॉर्डेटेला Pertussis इसका प्राइमरी डिटर्मिनेंट होता है और सेकेंडरी डिटर्मिनेंट्स इसके ये होते हैं, over crowding, poor hygiene, poor nutrition, ठीक है। अब यह है कि जितने भी कंट्रीज़ हैं वर्ल्ड के सब में होता है ये, और जो है वैसे तो ये इसकी जो है वो मतलब कम हो गई है पहले से मोर्टेलिटी, लेकिन ये है कि डब्ल्यू एच ओ बताता है टू थाउजेंड में two point nine six lakh people जो है ना वो मरे थे इसकी वजह से। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया कि this is actually over crowding, poor nutrition और पुअर हाइजीन, ठीक है। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन इसका क्या होता है, केस ऑफ Pertussis, जिसको हुआ होगा वही ट्रांसमिट करेगा ना, वही सोर्स होगा। और इन्फेक्टिव मटेरियल होता है, नेजोफेरेंजियल सिक्रीशंस होती हैं, ब्रोंकियल सिक्रीशंस होती हैं और ऑब्जेक्ट्स जो कि कंटेमिनेट हो रहे होते हैं इर्द गिर्द वाले, वो इन्फेक्टिव मटेरियल्स होते हैं, ठीक है। This is actually के नेजोफेरेंजियल सिक्रीशंस जो होंगी उसकी वजह से, ब्रोंकियल सिक्रीशंस होगी उनकी वजह से ये ट्रांसमिट होगा, और जो ऑब्जेक्ट्स कंटेमिनेटेड होंगे ड्रॉपलेट्स के थ्रू ये आगे ट्रांसमिट होगा। पीरियड ऑफ कम्युनिकेबिलिटी इसकी जो होती है वो सेवन डेज़ की होती है, सेवन डेज़ से लेके थ्री वीक्स तक, ठीक है, तकरीबन एक माह से कम तक जो है ये होता है। उसके बाद आ जाता है कि इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है वो तकरीबन सात से चौदह दिन का होता है, ठीक हो गया।
उसके बाद क्लिनिकल फीचर्स की बात करते हैं तो इसकी ना थ्री स्टेजेस होती हैं, कैटारल स्टेज होती है, पैरोक्सिज्मल स्टेज होती है और कॉन्वेलेसेंट स्टेज होती है, ठीक है। सबसे पहले कैटारल स्टेज होती है जो वन टू टू वीक्स चलती है, ठीक है, वन टू टू वीक्स चलती है कैटारल स्टेज। कैटारल स्टेज से समझ आ रही है कि इसमें कैटारल सिम्टम्स आएंगे कि पेशेंट जो है उसको बुखार हो जाएगा, फीवर हो जाएगा और जो है थोड़ी सी मतलब कफ होगी हल्की हल्की सी, और ये है कि उसको लैक्रिमेशन हो लैक्रिमेशन हो रही होगी, कंजक्टिवल इन्फेक्शन चल रहा होगा, ठीक है। फिर आती है दूसरी स्टेज जो इसकी होती है फोर टू सिक्स वीक्स वाली, जिसमें चोकिंग कफ होती है और एक्सपायरेशन जो मैंने आपको शुरू में बताई थी, इसको हम पैरोक्सिज्मल स्टेज कहते हैं, जिसमें इस तरह से पेशेंट को बहुत बुरी वाली कफ हो रही होती है, पूरा जो चेहरा होता है वो पेशेंट का लाल हो जाता है, बल्जिंग आइज़ हो जाती हैं, ठीक है, प्रोट्रूडिंग टंग हो जाती है, इस तरह से करके इंस्पायरेटरी जब वो अंदर हवा लेके जा रहा होता है तो उससे आवाज़ प्रोड्यूस होती है, इंस्पायरेटरी वूप होती है, ठीक है, और टेनेशियस म्यूकस जो होता है वो बाहर आ रहा होता है। वॉमिटिंग भी होती है फॉलोइंग द पैरोक्सिज्म। इतनी ज़ोर से मतलब खांसी बंदा करेगा तो वॉमिटिंग ही होगी ना। फिर ये देखें कि कॉन्वेलेसेंट स्टेज क्या होती है, जिसमें वो सारी सिम्टम्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, वूपिंग कफ भी ख़त्म हो जाती है, वॉमिटिंग भी ख़त्म हो जाती है, कफ जो होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो ये इसकी तीन होती हैं स्टेजेस, कैटारल स्टेज जिसमें हमने देखा कि कौन से आ रहे थे सिम्टम्स, फिर जो है साइंस और फिर पैरोक्सिस्मल स्टेज और फिर कॉन्वेलेसेंट स्टेज, जिसको हम हंड्रेड डे कफ भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद इसकी पैथोलॉजी लिखी हुई है कि ये लोकल इन्फेक्शन कॉज करता है, ये इन्वेजन नहीं कॉज करता, मल्टीप्लाई करता है सरफेस एपिथेलियम होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की, और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन और नेक्रोसिस करता है, जिसकी वजह से सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्वेजन होती है। इसकी कॉम्प्लिकेशंस करने की आज ज़रूरत नहीं है, डायग्नोसिस हम करते हैं इसका कि डायग्नोसिस हम क्लिनिकल फीचर्स से कर लेते हैं, पेशेंट से जो है वो क्लिनिकली देख के ही हम बता देते हैं कि ये वूपिंग कफ का है, ठीक है। टाइप ऑफ वूपिंग कफ देखते हैं, typical whooping cough, observation of infant during the episode देखते हैं, हिस्ट्री ऑफ कॉन्टैक्ट पूछते हैं कि कहीं आपके कहीं और से तो नहीं आप ट्रांसमिट करवा के आए, कहाँ गए थे जिसको इस तरह की खांसी हो रही थी। फिर हम देखते हैं ल्यूकोसाइट्स ब्लड पिक्चर देखते हैं, तो उसमें ल्यूकोसाइट साइट्स जो होते हैं वो ज़्यादा हुए होते हैं, थर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड हुए होते हैं, ठीक है। और एब्सोल्यूट लिम्फोसाइटोसिस हुई होती है, लिम्फोसाइट्स भी ज़्यादा हुए होते हैं, ल्यूकोसाइट्स भी ज़्यादा हुए होते हैं, जैसे आपको ये पर्पल कलर कितने ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। चेस्ट एक्सरे जब हम करवाते हैं तो इसमें हमें पेरी हाइलर इन्फिल्ट्रेशन मिलती है, मतलब हाइलम के इर्द गिर्द एटेलेक्टेसिस और मीडियास्टिनल एम्फिसेमा भी मिलता है, ठीक है। सीरोलॉजिकल टेस्ट में हम आई जी जी आई जी एम चेक करते हैं और आई जी ए चेक करते हैं, क्योंकि ये रेस्पिरेटरी की जो एपिथेलियम होती है ना वहाँ पे इन्फेक्शन कॉज करता है। और नेजोफेरेंजियल स्वैब लेते हैं कल्चर के लिए। तो ये इसकी डायग्नोसिस हो गई। उसके बाद हमने करनी होती है इसकी ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट इसकी हम करते हैं एक्यूट फ़ेज़ में और एक्यूट फ़ेज़ के बाद। तो एक्यूट फ़ेज़ में हम क्या देते हैं, एरिथ्रोमाइसिन देते हैं। एरिथ्रोमाइसिन इसकी जो है thirty to fifty M G की देते हैं, ठीक है, डिवाइडेड डोजेज़ में दो हफ्ते के लिए। ड्रग ऑफ चॉइस होती है इसकी, लेकिन ऑल्टरनेटिव्स भी हम एम्पीसिलिन और टेट्रासाइक्लिन और सेप्ट्रॉन यूज़ करते हैं, लेकिन एरिथ्रोमाइसिन इसकी ड्रग ऑफ चॉइस है, ठीक है।
उसके बाद एंटीट्यूसिव्स देते हैं हम, कफ सप्रेसेंट्स हैं जो सेडेटिव्स देते हैं ताकि पेशेंट आराम करे क्योंकि इतनी बुरी खांसी हो रही है। स्टीम इनहेलेशन करते हैं, डस्ट को कहते हैं कंट्रोल करो और कहते हैं कि खाना अच्छा खाओ ना, अपनी इम्प्रूव करो अपनी न्यूट्रिशन और कोई भी कॉम्प्लिकेशन है उसको हम इम्प्रूव करते हैं, ठीक है। उसके बाद इसकी प्रिवेंशन यही होती है कि हम इसकी वैक्सीनेशन करवाते हैं, सॉरी वैक्सीनेशन नहीं करवा, जो दो साल से छोटे बच्चे होते हैं ना उनमें हम वैक्सीनेशन इसकी नहीं करवाते, लेकिन उनको हम क्या देते हैं, एरिथ्रोमाइसिन देते हैं दस दिन के लिए। तो इसका सिनेरियो देख लेते हैं। ओपीडी में डॉक्टर ने एक चाइल्ड को देखा जो फीवर के साथ पैरोक्सिस्मल कफ के साथ आ रहा था और बाद में वो क्रूपी हो गई, क्रूपी इंस्पायरेशन होना शुरू हो गई। मदर ने कंफर्म किया कि ये इसको कुराइज़ा था पहले और अब ये इस तरह की कफ हो रही है। तो बच्चा जो है वो स्कूल से छुट्टी लिया, उसने छुट्टी ली और ऑन एंड ऑफ, ठीक है। अच्छा, उसके बाद डायग्नोसिस इसकी क्या होगी, एक तो पहले उसको क्राइज़ा था, क्राइज़ा कैटारल स्टेज चल रही थी और अब उसको कफ है, तो this is actually pertussis. और कौन से मेजर्स होंगे इसको कंट्रोल करने के, तो आपने बता दिए हैं, बता देने हैं, ठीक है। कि बच्चे को चार हफ्ते तक हमने स्कूल नहीं भेजना, तकरीबन एक माह नहीं हमने स्कूल भेजना। कांटेक्ट जो चिल्ड्रन का है वो अवॉइड करना चाहिए, excluded for twenty one days from school. उसके बाद मास्क जो हैं वो पहनने चाहिए बच्चों को, ठीक है। इसके अलावा आप कहेंगे कि जो कफ को प्रोवोक करते हैं ना वो फैक्टर्स अवॉइड करने हैं, फॉर एग्जांपल डस्ट के पास नहीं जाना, स्मोक के पास और एक्साइटमेंट वगैरह, ठीक है, इसको प्रिवेंट कर। सो नेक्स्ट डिजीज़ हम कर लेते हैं माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis से जो होती है Tuberculosis, जो कि लंग्स को इफ़ेक्ट करती है, लेकिन ये intestine, bones, joints, lymph node, skin, दूसरे टिश्यूज़ ऑफ the body को भी इफ़ेक्ट कर सकती है। अब ये देखें, ये मतलब कहीं भी जा सकती है ना, मतलब कि पूरी बॉडी में टीबी कहीं भी हो सकता है, इंटेस्टाइन में bones, joint, lymph node, skin, other tissues, ठीक है। अब ये किस में ज़्यादा होती है बाय टाइम अगर हम इसका देखें तो ये ज़्यादातर ह्यूमिड सीज़न में होता है, हॉट ह्यूमिड वेदर में, ठीक है, जिसमें वेपर ज़्यादा होते हैं, इस तरह का सीज़न जो होता है। पुअर हाउसिंग में ज़्यादा होता है, poor quality of life, over crowding में, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन में, लार्ज फैमिलीज़ अगर हो वही हो गया, उसमें ही ज़्यादा होता है बाय प्लेस अगर देखा जाए, ठीक है। उसके बाद बाय पर्सन अगर बात करें तो ये किसी भी एज में हो सकता है, लेकिन जो बच्चे होते हैं और जो बूढ़े लोग होते हैं ना वो ज़्यादा ससेप्टेबल होते हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी वीक होती है ना, उस वजह से। अगर सेक्स वाइज बात करें तो डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं होती, लेकिन ज़्यादातर जो फीमेल्स होती हैं ना, जो कि थर्टी फाइव से ज़्यादा की एज की होती हैं, और जो मेल्स होते हैं फोर्टी फाइव से ज़्यादा वाले, उनमें ज़्यादा कॉमन होती है, ठीक है। न्यूट्रिशन की बात करें जो मैल न्यूट्रिशन में ज़्यादा टीबी होती है। एजुकेशन की बात करें तो इलिटरेट पीपल में ज़्यादा होती है।
सोशो इकोनॉमिक स्टेटस जिनका लो होता है उनमें ज़्यादा होती है। और दूसरी है कि एच I V AIDS जो डायबिटीज़ के लोग होते हैं उनमें ज़्यादा होती है। और अगर किसी ने पहले से कोई बी सी जी वैक्सीन लगवाई हो तो उसकी वजह से भी ये मतलब हो सकती है ना, टीबी एक्टिवेट हो सकता है। अच्छा, उसके बाद हमने दे, देखा कि इसकी जो टाइप्स होती हैं माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis की ह्यूमन टाइप हो सकती है, बोवाइन हो सकती है, म्यूरिन भी हो सकती है, एवियन भी हो सकती है, लेकिन वो ज़्यादातर रेयर होती हैं मैन के लिए। ज़्यादातर जो हमें इफ़ेक्ट करती है वो ह्यूमन और बोवाइन वेराइटी होती है, ठीक है। तो इसके प्राइमरी डिटर्मिनेंट्स थे, उसके बाद सेकेंडरी डिटर्मिनेंट्स वही होते हैं कि जो लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस हो गया, lack of education, warm and humid climate, ठीक है, ये जो हमने पहले देखा था। अच्छा, उसके बाद आता है कि इसकी फ्रीक्वेंसी आप देख लीजिएगा जस्ट, मतलब इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। और उसके बाद सोर्स ऑफ इन्फेक्शन की बात करते हैं तो ये जो स्पूटम होता है ना इन लोगों का, वो ज़्यादातर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन होता है, उनका जो सीरा होता है वो मिल्क ऑफ काउ जो है वो होता है। इसके अलावा लैब्स जो होती हैं हमारी लैब्स जो होती हैं वहाँ पर होता है, और जो ऑपरेशन थिएटर्स होते हैं वहाँ पर ये ज़्यादा कॉमन होता है, ठीक है। Source of infection. Period of communicability इसकी जो होती है वो होती है as long as the TB patient is untreated, तो ट्रीट करना ज़रूरी होता है। अच्छा, इसकी जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन होती है उसमें आपको नज़र आ रहा है कि ये फूड बॉर्न हो सकता है, ठीक है। ये जो बोवाइन टीबी होता है ना, ये काउस का जो मिल्क होता है वहाँ से होता है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होता है और फोमाइट्स उसके थ्रू होता है, ठीक है। उसके बाद इसका जो रिजर्वायर होता है वो यही होता है, जो प्लांट जो सॉरी इन्फेक्टेड पर्सन होगा, जो इन्फेक्टेड काउ होगी, वहाँ से ये इन्फेक्शन स्प्रेड करता है। इसकी जो पोर्टल ऑफ एंट्री होती है वो वही होगी, इनहेलेशन और इंजेशन, ठीक है। इंजेशन वही हो गया कि जो हम मिल्क पियेंगे वो वाला, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड इसका होता है सिक्स वीक्स तक, थ्री टू सिक्स वीक्स तक होता है, मंथ्स टू ईयर्स भी हो सकता है। अब आता है कि डब्ल्यू एच ओ का जो क्राइटेरिया है ना टीबी के लिए, वो कंट्रोल ऑफ टीबी के लिए क्या है। वो कहते हैं कि जो ज़ीरो टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चे होते हैं ना, ठीक है, ज़ीरो टू फोर्टीन ईयर्स के जो बच्चे होते हैं उनके अंदर जो है लेस देन वन परसेंट जो है टीबी पॉजिटिव हो, ठीक है। उसके बाद डायग्नोसिस के लिए, कंट्रोल ऑफ टीबी के लिए ये होना चाहिए कि ज़ीरो टू फोर्टीन से के बच्चे जो बच्चे जो हैं उनमें वन परसेंट से कम टीबी पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद डायग्नोसिस के लिए क्या है कि जो स्पूटम होना चाहिए ना वो पॉजिटिव होना चाहिए। क्राइटेरिया टीबी का रखा हुआ उन्होंने कि स्पूटम जो है वो एसिड फास्ट बेसिलाई से पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। अगर हमें नहीं पता चल रहा कि फ़ीवर पेशेंट को हुआ हुआ है, अननोन ओरिजिन का है, समझ नहीं आ रही क्यों फ़ीवर हो गया है, और उस फ़ीवर को तीन हफ्ते हो गए हैं, ठीक है, और साथ में परसिस्टेंट कफ भी है, तो हमने उसको कंसिडर करना है कि ये टीबी है, ठीक है। तो स्पूटम पॉजिटिव होना चाहिए टीबी के लिए, और थ्री वीक्स तक कॉन्टीन्यूसली फ़ीवर और कफ चल रही है, it means that उसको टीबी है।
फिर आपको पता है जो टीबी होता है वो तीन तरह का होता है, एक मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट होता है और एक एक्स टी आर होता है। मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट आइसोनियाजिड और रिफैम्पिसिन से जो है वो रेजिस्टेंट होता है और एक्स टी आर जो होता है वो एक्चुअली हमारी सेकेंड लाइन ड्रग्स जो होती हैं वो भी उसमें रेजिस्टेंट हो जाती हैं। तो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट वो होता है जो रेजिस्टेंस होती है जिसमें आइसोनियाजिड और रिफैम्पिसिन, ये डब्ल्यू एच ओ ने क्राइटेरिया बताया हुआ है। रेजिस्टेंस क्यों होती है हमारे मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस क्यों होती है? इस वजह से कि जो आइसोनियाजिड और रिफैम्पिसिन दी जा रही थी वो इनकरेक्ट प्रिस्क्रिप्शन थी, इरेगुलर सप्लाई ऑफ ड्रग्स था, या जो पर्स जो पेशेंट था वो नॉन कंप्लाइंट था, या हमने क्या है लैक ऑफ सुपरविजन और फॉलो अप किया। अब हमने मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट जो टीबी होगा उसका कैसे ट्रीटमेंट करना है जो आइसोनियाजिड और रिफैम्पिसिन से रेजिस्टेंट होगी। हम क्या करेंगे कि तकरीबन जो ट्रीटमेंट हम ऐसे करेंगे कि ट्रीटमेंट हमने दो साल किया और अभी तक रिज़ल्ट्स पुअर हैं, तो हम सेकेंड लाइन ड्रग्स शुरू करेंगे जिसमें ट्रीटमेंट हम करते हैं और थर्टी टाइम्स मोर कॉस्टली। मतलब कि वो बता रहे हैं कि जो ट्रीटमेंट है ना M D R T B का वो ये है कि अब हम सेकेंड लाइन ड्रग्स यूज़ करते हैं, जो कि आपको पता है ये जो सेकेंड लाइन ड्रग्स जिसमें सारी यूज़ होती हैं ना, एजीथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, एमीकासिन वगैरह, ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती हैं, थर्टी टाइम्स ज़्यादा कॉस्टली होती हैं। और पेशेंट्स जो होते हैं इनको हॉस्पिटलाइज़ करना पड़ता है, सेकेंड ये जो एम डी आर के टी बी वाले लोग होते हैं, और इनको आइसोलेट करना पड़ता है, जिसकी वजह से मतलब ये हमें करना पड़ेगा। और in case of M D R T B use at least three drugs to which organism is sensitive, तो हमें तीन से ज़्यादा ड्रग्स फिर देनी पड़ेंगी जो M D R T B वाले लोग होंगे, ठीक है। तो ये M D R T B के बारे में था। उसके बाद ये है कि हम टीबी का टेस्ट करते हैं, ये स्पूटम एग्जामिनेशन करते हैं और मांटॉक्स टेस्ट करते हैं। अब जो टीबी का टेस्ट होता है इसकी थ्री टाइप्स होती है, मांटॉक्स टेस्ट होता है, हीफ टेस्ट होता है और ये we have the tine multiple puncture test. लेकिन अभी जब हम करते हैं वो जो है मॉन्टॉक्स टेस्ट ही होता है, ठीक है। अब इसके जो मॉन्टॉक्स टेस्ट होता है ना, इसमें मोस्टली जो मॉन्टॉक्स टेस्ट ही किया जाता है, इसमें जो इसमें ना दो तरह की हम चीज़ें यूज़ करते हैं। एक हम ओल्ड ट्यूबरकुलिन टेस्ट करते हैं और दूसरा प्योरीफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव। इनमें दोनों में यही डिफरेंस है कि ओल्ड ट्यूबरकुलिन टेस्ट में हमने पुराना सा एक बैसिलस कल्चर करके रखा हुआ था और उसको हमने अंदर इंसर्ट कर दिया, ठीक है। लेकिन उसमें ना नॉन स्पेसिफिक रिएक्शंस आना शुरू हो जाते थे। जो बीफ ब्रॉथ था ना, बीफ ब्रॉथ, उसके प्रोडक्ट्स भी थे ना उसमें, तो इस वजह से नॉन स्पेसिफिक पॉजिटिव आना शुरू हो जाता था। प्योरीफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव जो अब हम यूज़ करते हैं, पीपीडी वाला डेरिवेटिव जो स्किन टेस्ट करते हैं ना, वो स्पेसिफिक होता है। उसमें ये होता है कि वो ख़ास होता है बेसिलाई का, तो उसके अगेंस्ट ही एक्टिविटी होती है इम्यूनिटी, ठीक है। तो ये ये दोनों उन्होंने बताया हुए थे कि कौन कौन से हम यूज़ करते हैं। फिर मॉन्टॉक्स टेस्ट होता है कि हम जो है इसमें ट्यूबरकुलिन की जो थोड़ी सी होती है वो इंट्राडर्मली इंजेक्ट करते हैं flexor surface of the forearm पे zero point one M L ये वाली प्रोटीन प्योरीफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव, ठीक है।
तो फिर हम फोर्टी एट से सेवेंटी टू आवर्स तक के बाद देखते हैं कि इंडुरेशन हुई है या नहीं हुई, ठीक है। तो अगर इस तरह से जो है ना मतलब कोई भी रिएक्शन नहीं आया तो इट मीन्स दैट के वहाँ पे मतलब इंडुरेशन नहीं आई, इट मीन्स कि उसको अब हमने उसको इंटरप्रेट करना है। तो अगर तो जो है रिदमा और इंडुरेशन आएगा ट्यूबरकुलर रिएक्शन में, इरिथमा जो है वो डिसरिगार्ड होगा और ओनली इंडुरेशन जो है ना उसको हम मतलब हमने रेडनेस को नहीं सिर्फ नोट करना, जैसे फॉर एग्जांपल ये रेडनेस है ना तो इसको हमने नोट नहीं करना, हमने नोट करना है कि रेडनेस के साथ साथ जो है ना इंडुरेशन भी आए, उसको हम मेज़र करते हैं, ठीक है। अब जो टेन मिलीमीटर्स का जो रिएक्शन आता है ना वो वो पॉजिटिव रिएक्शन होता है, मतलब कि उसके अंदर टीबी का इन्फेक्शन है, ठीक है। और reaction less than six millimetre जो है ना उसको हम नेगेटिव कंसिडर करते हैं, ठीक है। अब उन्होंने यही बताया हुआ है कि रिएक्शंस जो सिक्स टू नाइन मिलीमीटर्स के होंगे ना, मतलब दरमियान वाले, देखिए जो टेन मिलीमीटर्स वाले होंगे वो तो हम पक्का कहते हैं कि टीबी ही है, ठीक है। लेकिन जो सिक्स मिलीमीटर्स वाले होते हैं ना उनको हम कहते हैं टीबी नहीं है। अब इन दोनों के दरमियान वालों को हम क्या कहेंगे, हम ये कहते हैं कि ये जो है ना डाउटफुल होते हैं, हमें ये लग सकता है कि किसी और टीबी की जो टाइप है ना उसकी वजह से ही हो गया, ठीक है। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव मॉन्टॉक्स टेस्ट क्या है हम नेक्स्ट पार्ट से करते हैं।